सरारत पुन्धंग से आपका अभिवादन करता है वो अत्यन्थी सम्रसार करने वाली घटना है ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए एक मुखमंत्री जी का और उन्होंने जिस तरह से एक मैं कहूं कि अगर उन्होंने कहा कि मुखमंत्री गहरी यौन कुंठा के कारण अपने सब्दो संकेत और सारवजनिक व्यवार के महिलाओं को लज्जित और अपमानित की घटनाएं बार बार हो रही है हम सभी लोग सर्मसार हो रहे हैं आप देख लिजिए जो पिछली बार विधान मंडल के भीतर दोनों सदनों में जिस तरह से प्रजनंदर लेके हुआ उस तरह से अगर आप वीडियो निकालिए और जो हाथ का इसारा करते हुए जिस तरह से चर्चा हुआ उससे महिलाएं क काफी अपमानित और लजित हैं गाउं गाउं में आप जाएंगे तो महिलाएं कुछ न कुछ असब्द बात करती ही रहती हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए पड़ी लिखी महिलाएं छोड़ देजिए यह जो है अनपड महिलाओं के में बात करती हूं और जिस विधान सभाज इनका घर है वहां की महिलाओं से भी जाके अगर आप पूछेंगे तो अपने को सरमसार महसूस करती हैं कि उन्होंने इस तरह से गंदा काम कैसे किया और यही कारण है कि इसके कारण जो अभी हमारी छबी खराब हो रही है और उस कारण से अगर आप देखेंगे तो पीछे अगर आप देखेंगे तो एक बड़ा काम हुआ था जो हम लोग पहली बार बैठे थे यहां बिदाइका जी हैं दो साल पहले हम लोगों ने बिदान मंडल दल की बैठक थी उससे में हमारी बेहन निकी हम्रम थी उनको भी कहा गया था कि वो सुन्दर हो तो महां से शुरू होता है और यहां अंत हो रहा है सोमा चकरवर्ती क्या थी आपकी बेटी के बराबर थी आपकी बेहन के बराबर थी आपको सब लोग सम्मान देता था आप एक गार्जीन के तरह रहते थे लेकिन आखीर आपको हुआ क्या है आपने जब से महागडबंदन के साथ गये हैं तब से लगता है कि मांसिक रोप और भी बिगड़ते ही जा रहा है चाहे वो आप साथ नौंबर को विधान सभा के अंदर जिस तरह से आपने रिपोर्ट दिया अपनी राजितिक जिंदगी में पहली बार आपने इस तरह का किर्ट लिये ना केवल मिडिया से बलकि सदन में बिना सर्थ माफी मांगने की पड़ी और खुद को सरमुंदा बताते हुए अपनी निंदा भी आपकी थी लेकिन फिर से पूरा ये कैसे ये काम हो गया सोमा चकरवर्ती के साथ कि उनके कंदे पे हाट डालना ये तो एक तरह से छिड़कानी करना हुआ और उसे कहना कि आपका भी अविनन्दन है ऐसा कोई करता है क्या अमारुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमारुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूले ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर